हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पर। और आज के वीडियो में देखेंगे constitutional values and fundamental duties जिन बच्चों ने लिया है, तो उसी टॉपिक में एक मैराथन हमने कराया हुआ है, ये दूसरा है, ठीक है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को देखेंगे और कुछ objective question को भी देखते हुए चलेंगे। तो इसमें जो भी objective question होंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, उसको जरूर देखिएगा। तो चलिए चीजों को शुरू करते हैं, ठीक है। तो 25 objective question होगा, जिसमें कुछ objective question अभी शुरू कर देते हैं, फिर बीच-बीच में उसको कराते चलेंगे। तो आपसे पूछा जा रहा है, पहला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन में आपका ऑप्शन नहीं दे रहे हैं, इसका रीजन है जितना भी क्वेश्चन है सबका सब आपको रटना होगा, ठीक है, यानी कि याद करना होगा। चीजों को याद करना भी कुछ कुछ क्वेश्चन में आपको जरूरी होता है। इसका ऑब्जेक्टिव के साथ हमने पहले भी करा रखा है, उसको भी देखिएगा, उसमें कुछ ऑब्जेक्टिव कराए थे और अभी करा रहे हैं। तो इतना अगर कर लीजिए तो यकीनन आपका पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा। इससे ज्यादा आपको ऑब्जेक्टिव भी नहीं भी पढ़िएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, पढ़िएगा तो कोई हर्ज नहीं होगा, लेकिन नहीं भी पढ़ते हैं तो आपका बन जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। भारत का संविधान यानी भारत का संविधान पूर्णतः कब लागू हुआ, यानी बनकर ये कब लागू हुआ था, यही क्वेश्चन आपसे पूछा। तो इसका सही उत्तर आपको चुनना था 26 जनवरी 1950 को। देखिए भारत का संविधान बनकर लागू हुआ था, तो पहले प्रश्न का उत्तर यही होगा। दूसरा है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर साहब को प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया था। तो दूसरे प्रश्न का उत्तर यही होगा, तो इसको ध्यान में रखिए। तीसरा है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का संकल्पना किस देश से लिया गया है? ये अमेरिका से लिया गया है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिए कि भारत के संविधान में जो प्रस्तावना को रखा गया तो उसकी संकल्पना कहाँ से ली गई है? अमेरिका के संविधान से, ठीक है। भारत के संविधान की जो प्रस्तावना है ना, प्रस्तावना की भाषा और गठन शैली, यानी कि हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व, जो ये भाषा का यूज हुआ उसमें, तो उसको कहाँ से लिया गया, उसकी मतलब जो है गठन शैली जो उस भाषा की है, तो उसको कहाँ से स्वीकृत किया गया, तो वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से स्वीकृत किया गया। देखिए पहली बात ये कि भारतीय संविधान में प्रस्तावना को कहाँ से लिया गया, वो अमेरिका के संविधान से, लेकिन उसमें भाषा और गठन की शैली कहाँ से, तो वो लिया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ठीक है। दोनों बातों को अलग-अलग ध्यान में रखिएगा। पांचवा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शक्ति का स्रोत किसे माना गया है, यानी कि उसमें देखिएगा जब पढ़िएगा भारतीय संविधान की प्रस्तावना, जो कि हम फर्स्ट जो आपका कराए थे मैराथन, तो उसमें कराए हुए हैं कि हम भारत के लोग, यानी भारत के लोगों को शक्ति का स्रोत माना है, ना कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री किसी को नहीं। भारत में रहने वाले जो लोग हैं ना, वही शक्ति के स्रोत हैं इस प्रस्तावना के अनुसार, ठीक है। यानी कि भारतीय संविधान ये बोलता है कि भारत में जो लोग रहते हैं वही, उन्हीं के हाथ में शक्ति है, ना कि किसी और के हाथ में, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन कौन से न्याय की बातें की गई है, यानी तीन तरह के न्याय की बातें हमारे संविधान की प्रस्तावना में की गई है। वो कौन है? सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। यही तीन राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक न्याय की बातें हमारी प्रस्तावना के अंतर्गत अंतर्निहित है, यानी कि की गई है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। तो देखिए टोटली जो बातें आपको ध्यान में रखनी है कि भारत का संविधान बनकर कब तैयार हुआ, तो यानी पूर्णतः लागू कब हुआ, 26 जनवरी 1950 को हुआ। बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे।
अमेरिका के संविधान से भारत के संविधान की प्रस्तावना का विचार लिया गया था और प्रस्तावना में शैली और भाषा का जो गठन किया गया, यानी उसमें जो भाषा का यूज हुआ है और उसके गठन की शैली जो ली गई है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। उसके बाद देखिए भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शक्ति का स्रोत कौन था, तो भारत के लोगों को बोला गया है। उसके बाद भारतीय संविधान में क्या तरह की प्रस्तावना में मतलब क्या तरह के न्याय की बात की गई है, तो तीन तरह के न्याय की, कौन कौन, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की। तो इतनी बातें तो एकदम सिंपल थी, इसको तो आपने देख लिया। अब आइए भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन कौन सी क्षमता की बातें, समता, माफ कीजिएगा ये गलत हो गया है, ठीक है, तो इसको आप सही कर लीजिएगा, समता की बातें की गई है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठा और अवसर की समता की बात की गई है, यानी प्रतिष्ठा और अवसर, अवसर का मतलब था रोजगार में समता, इन दोनों की बातें की गई है, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रस्तावना में संविधान के अंगीकृत किए जाने की तिथि क्या बताई गई है, तो देखिए प्रस्तावना के अनुसार हमारे संविधान को कब अंगीकृत किया गया, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ये बातें बोली गई है, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन कब किया गया, यानी कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में संशोधन जो हुआ है वो कब हुआ है, तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था 1976 में, उसी में हुआ। और अभी तक भारतीय संविधान में मात्र एक बार संशोधन हुआ, मतलब भारतीय संविधान की प्रस्तावना में, संविधान में तो कई एक संशोधन हुआ है, लेकिन प्रस्तावना में एक ही बार संशोधन हुआ। कब, तो वो हुआ बयालीसवां संविधान संशोधन जो कि 1976 में हुआ था, इसी में। और इसी में तीन शब्द को जोड़ा गया था, जो कि आप जानते भी होंगे कौन कौन, तो अब उसको देख लीजिए। संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन के द्वारा किन तीन शब्दों को जोड़ा गया, तो वो देखिए समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ा गया है। यानी कि संविधान के संशोधन यानी प्रस्तावना में जो संशोधन हुआ है जो कि 1976 में हुआ, तो उसके तहत हमारे संविधान में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और क्या है, अखंडता शब्द को जोड़ा गया है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन हर जगह पूछा हुआ है, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है, कि भारतीय संविधान में आपसे पूछेगा समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को कब जोड़ा गया, तो बोलिएगा 1976 में जोड़ा गया, ठीक है। तो इतनी चीजें अभी तक आपको ध्यान में रखनी है, 10 ऑब्जेक्टिव करा दिए। अब देखिए कुछ थ्योरी कर लेते हैं, फिर ऑब्जेक्टिव कर लेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव बहुत है आज। अब देखिए थ्योरी में पहला टॉपिक है न्याय, justice किसे कहते हैं। तो न्याय का मतलब आप जानते होंगे समाज में रहने वाले हर एक व्यक्ति को न्याय की आवश्यकता होती है, क्योंकि उनको ये लगता है कि जब तक हमको न्याय नहीं मिलेगा तब तक कोई भी इंसान किसी के साथ भी कुछ गलत कर सकता है ना। न्याय पे ही तो सबकी आस्था है, तब तो लोग यहाँ पे निवास कर रहे हैं, ठीक है, हर एक समाज में यही बातें हैं। तो न्याय का मतलब क्या होता है, तो देखिए ये न्याय जो है ना, ये अंग्रेजी भाषा के justice शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ होता है बांधना या जोड़ना, ठीक है। न्याय का मतलब होता है बांधना या जोड़ना, ये बात आप समझ गए। न्याय व्यवस्था व्यक्ति के आपस में बांध कर रखती है, और उसे सामाजिक हित के विरुद्ध कोई भी कार्य करने से रोकती है। यानी कि न्याय व्यवस्था जो है ना, वो कोई भी इंसान है ना, उसको आपस में जोड़ कर रखती है और कोई भी ऐसा काम नहीं करने के लिए बोलती है कि आप जिससे कि समाज को कोई दिक्कत हो, ठीक है। यानी न्याय का मतलब ही होता है कि समाज को बांध के रखना, समाज में रहने वाले लोगों को बांध के रखना और ऐसी कोई भी विचारधारा या कोई भी कार्य नहीं करने देना ताकि लोगों को कोई दिक्कत हो, ठीक है। ये न्याय का मतलब आपको समझा दिया। प्लेटो ने न्याय के बारे में क्या कहा है उसको देखिए। उन्होंने कहा है कि न्याय मानव आत्मा की उचित अवस्था और मानवीय स्वभाव की प्रकृति की मांग है, ठीक है। तो प्लेटो के अनुसार न्याय जो होता है ना, वो मानवीय आत्मा की उचित अवस्था और मानवीय स्वभाव की प्राकृतिक मांग है, ठीक है। ये प्लेटो के अनुसार, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। सालमंड के अनुसार सभी व्यक्ति को उसका हक मिलना ही न्याय कहलाता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे नहीं लिखा गया है, देखिए कुछ मिसप्रिंट हो जाता है, ठीक है। तो इसको ध्यान में, सालमंड बोलता है ना कि सभी व्यक्ति को कुछ उसका कुछ हक मिलता है ना, तो उसी को न्याय बोलते हैं, ठीक है, सालमंड के अनुसार। अब चलिए न्याय में कुछ और भी चीजों को देख लेते हैं। तो इस प्रकार न्याय का अर्थ हुआ न्यायपूर्ण तरीके से सभी के अधिकारों को सुरक्षित और संरक्षित करना। यानी न्याय का मतलब होता है ना कि सभी के अधिकार, आप हम सब का अधिकार सुरक्षित और संरक्षित करना ही न्याय कहलाता है, ठीक है। यह सभी लोगों के बीच सामंजस्य स्थापित करता है। क्या न्याय जो है ना, वो सब लोगों के बीच सामंजस्य स्थापित करने का कार्य करता है। व्यवस्थित और उचित तरीके से सभी के अधिकारों को जीवित करता है। कौन? न्याय, ठीक है। न्याय सभी व्यक्ति को वह सब कुछ देने का प्रयास करता है जो उनका हक है। यानी कि न्याय के आधार पर ही किसी भी व्यक्ति को जो उनका हक प्रदान किया गया है संविधान के अनुरूप या उनका जो हक है वो उसको दिया जाता है, ठीक है। तो न्याय का मतलब सीधा आप समझिए ना कि किसी का, किसी भी व्यक्ति के उसके जो मतलब अधिकार हैं उससे उसको वंचित नहीं करना न्याय कहलाता है, ठीक है। अब देखिए, मतलब मान लीजिए कोई व्यक्ति कुछ गलती करता है तो उसके लिए उसको सजा देता है, दंड द्वारा ठीक करने का कार्य भी न्याय करता है। यानी कि न्याय के द्वारा ही कोई भी व्यक्ति अगर कुछ गलत कार्य करता है तो उसको सजा देकर उसमें ठीक या सुधार करने का भी प्रयास किया जाता है, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में तीन तरह के न्याय की चर्चा है। कौन कौन? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। जो अभी आपको बताया कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में तीन न्याय की चर्चा है, कौन कौन? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की। अब एक एक करके उनको समझिए, ठीक है। सामाजिक न्याय का मतलब क्या होता है? देखिए, सामाजिक न्याय पर समानता पर आधारित होता है। यानी कि सामाजिक न्याय जो होता है वो समानता पर बल देता है। यानी कि ये कहता है ना कि समाज में रहने वाला कोई भी व्यक्ति, चाहे वो धनी हो, अमीर हो, गरीब हो, कोई भी इंसान हो, तो उसके बीच में किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, यही होता है सामाजिक न्याय, ठीक है। यानी कि आपको सीधा लिखिएगा कि समाज में रहने वाले हर एक व्यक्ति के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाना ही सामाजिक न्याय कहलाता है। समाज में रहने वाले सभी लोगों के साथ समान व्यवहार करना ही सामाजिक न्याय है। समाज में रहने वाले विभिन्न वर्ग, धर्म, जाति, भाषा, संप्रदाय के लोगों के साथ समान दृष्टिकोण रखना चाहिए। मान लीजिए कि अगर आप समाज में रह रहे हैं, अगर सामाजिक न्याय नहीं प्रचलन में हो तो आप खुद ही सोचिए ना कि कोई भी हिंदू है तो उसके साथ कुछ अलग उसका व्यवहार होगा, कुछ मुस्लिम है तो उसके साथ गलत व्यवहार हो सकता है। लेकिन देखिए हमारे यहाँ सामाजिक न्याय है तब तो हम लोग के साथ कोई गलत व्यवहार नहीं होता है, ना तो जाति के आधार पर, ना ही धर्म के आधार पर, ना ही लिंग के आधार पर, ठीक है। ये हमारे संविधान में भी मतलब वर्णित है, इस बात को ध्यान में रखेंगे आप, जिससे सभी व्यक्ति स्वयं को समाज का अभिन्न अंग समझता है। यही सामाजिक न्याय जो है ना, लोगों को एक दूसरे से जोड़ने का काम करता है, ठीक है। सामाजिक सुरक्षा की दृष्टि से सामाजिक न्याय बहुत आवश्यक है, ठीक है। सामाजिक समानता ही सामाजिक न्याय का रूप होता है, ठीक है। सामाजिक न्याय की मान्यता है कि जन्म स्थान, संपत्ति, धर्म, जाति, लिंग किसी भी आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी कि मान लीजिए आप बिहार के हैं और कोई झारखंड का है तो उसके साथ कोई भेदभाव हो, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। सामाजिक न्याय बोलता है ना कि आप अगर झारखंड के हैं, बिहार के हैं, यूपी के हैं, कहीं के भी हैं, तो आपसे कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, ना ही आपके जन्म स्थान के आधार पर, ना ही लिंग यानी कि आप स्त्री हो, पुरुष हो, कोई भी हो, तो आपके इसके आधार पर भी आपसे कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, ना ही आपके धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव किया जाएगा आपके साथ, ठीक है। अब देखिए, राज्य को अपनी प्रशासनिक तथा राजनीतिक सत्ता का उपयोग जो है ना, ऐसी समतावादी समाज की स्थापना के लिए करना चाहिए जिससे सामाजिक न्याय स्थापित हो सके। यानी कि देखिए, राज्य को भी ये कर्तव्य दिया गया है ना कि वह एक ऐसी सामाजिक स्थिति को या ढांचा को बनाए जिसमें सभी व्यक्ति के लिए समान अधिकार हो, उसके साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जा सके। इसी को बोलते हैं सामाजिक न्याय। जो चीजें अभी बताया आपको, इसमें सीधा आपको ध्यान में इतना ही रखना है, सामाजिक न्याय का मतलब है समाज में रहने वाले हर एक व्यक्ति, धर्म, जाति, लिंग कोई भी हो उसका, उसके आधार पर कोई भेदभाव नहीं करना सामाजिक न्याय कहलाता है, ठीक है। और सामाजिक न्याय का मतलब यह भी होता है कि समाज में कोई भी व्यक्ति का जो उसका अधिकार है उसको दे देना सामाजिक न्याय है, ठीक है। अब आ जाइए दूसरा न्याय जो है उसको भी देख लीजिए, आर्थिक न्याय। आर्थिक न्याय वास्तव में सामाजिक न्याय से ही जुड़ा हुआ है, क्योंकि आर्थिक प्रणाली हमेशा सामाजिक प्रणाली से जुड़ी होती है। किसी भी व्यक्ति के लिए उपलब्ध आर्थिक अधिकारों तथा अवसर हमेशा पूरी सामाजिक व्यवस्था का हिस्सा होता है। सामाजिक न्याय की मांग है कि सभी व्यक्तियों को उसके आजीविका कमाने के लिए पर्याप्त अवसर होना चाहिए और उचित मजदूरी मिलना चाहिए और वह उसकी, उससे अपनी बुनियादी जरूरतों को पूरा कर सके। देखिए, सामाजिक न्याय आप समझे, आर्थिक न्याय का मतलब होता है ना कि कोई भी व्यक्ति, हम आप कोई भी है ना, हमको जो भी मन करे, मजदूरी करना है, ठेला चलाना है, पढ़ाना है या कोई भी काम भारत में करना है तो वो हम कर सकते हैं। ये हमें छुटकारा मिला हुआ है किसके आधार पर? आर्थिक न्याय के आधार पर, कि हमें यह अधिकार है कि हम किसी भी तरह का पैसा अपना सकते हैं, धन अर्जित कर सकते हैं और उस धन का यूज अपने जो जीवन की जरूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए हम कर सकते हैं। यही बातें अभी लिखे थे, ठीक है।
विकसित मतलब अब देखिए आपको बताते हैं, राज्य को बीमारी, बुढ़ापा, दिव्यांगता की स्थिति में, राज्य में कोई भी व्यक्ति है ना जो बीमार है, बुढ़ापा मतलब बूढ़ा हो गया है या दिव्यांग है, यानी कि उसका पैर हाथ कुछ अगर नहीं है, तो ऐसे व्यक्ति को ये अधिकार है कि वो मतलब कुछ कुछ आर्थिक लाभ भी प्रदान करे। यानी कि देखिए जो बूढ़ा व्यक्ति है, कोई बीमार है या वृद्ध व्यक्ति है या फिर कोई देखिए एक तरह से बोलिए दिव्यांग व्यक्ति है, तो उसको राज्य जो है ना कुछ आर्थिक सहायता भी दे, यही कहता है आर्थिक न्याय, ठीक है। कोई भी व्यक्ति या समूह या वर्ग वह ऐसी स्थिति में ना हो कि किसी का वो एक तरह से शोषण करे। यानी कि इसमें देखिए सामाजिक न्याय बोलता है, आर्थिक न्याय बोलता है कि कोई भी व्यक्ति आर्थिक आधार पर किसी का शोषण ना करे, यही आर्थिक न्याय है। और उसके बाद कहा जाता है ना कि समृद्धि का फल, यानी कि आर्थिक न्याय में कहा जाता है जो भी पैसा वगैरह जो भी कलेक्ट होता है वो किसी सीमित व्यक्ति तक ना रहकर सबके बीच में बंटना चाहिए, ताकि उसका यूज सब व्यक्ति कर सके, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं आर्थिक न्याय। अब देखिए जो दूसरा ये हो गया, अब तीसरा न्याय जो है उसको देख लीजिए, राजनीतिक न्याय। तो राजनीतिक न्याय का मतलब होता है ना कि देखिए ये न्याय की चर्चा जहाँ पे होती है ना वहाँ लोकतंत्र होता है। जैसे भारत में लोकतंत्र है, लोकतंत्र का मतलब होता है जहाँ पे जनता जो है अपने शासक को चुनती है और वही शासन तंत्र को चलाता है, वही लोगों के ऊपर एक तरह से कहिए तो रूल करता है और उसके अलावे वह लोगों के कल्याण का काम करता है, जो कि अभी आप देख रहे हैं नेता लोग हम लोग चुनते हैं और वो हमारे कितने कल्याण का काम करते हैं वो तो आप जानते ही है। तो इसी को बोलते हैं लोकतंत्र। तो लोकतंत्र में जो है ना यही राजनीतिक न्याय की बात की गई है। राजनीतिक न्याय का मतलब होता है ना वैसे व्यक्ति जो 18 साल का उम्र को पूरा कर चुका है वो वोट कर सकता है, वो अपने नेता को चुन सकता है, वो किसी भी तरह के वोटिंग में पार्टिसिपेट कर सकता है। इसके अलावे अगर कोई व्यक्ति को लगे ऐसा कि भाई हमको चुनाव लड़ना है तो वो चुनाव भी लड़ सकता है, लेकिन उसकी योग्यता को वो पूरा कर सक चुका हो तब। जैसे कि मान लीजिए राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना है तो उसकी योग्यता अलग है, उसको वो पूरा किया हो तब वो लड़े। उसी तरह मुखिया का चुनाव लड़ना है तो उसकी योग्यता अलग है, उसको मुखिया की योग्यता को पूरा कर लेने के बाद उसको भी चुनाव लड़ने का अधिकार है। तो ये सब राजनीतिक न्याय के अंतर्गत आता है, जिसमें राजनीतिक पॉलिटिकली लोग इन्वॉल्व कैसे हो सके वही चीजें हैं इसके अंतर्गत, ठीक है। अब देखिए राजनीतिक न्याय का अर्थ होता है किसी भी नागरिक के बीच किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, राज्य संचालन में सभी नागरिक का निर्बाध रूप से भाग ले सकते हैं। यानी कि राज्य के लिए कोई भी शासक को चुनना है या प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को चुनना है, प्रधानमंत्री को चुनना है, मुख्यमंत्री को चुनना है, इनको चुनने में लोग एकदम डायरेक्ट भाग ले सकते हैं। लेकिन राष्ट्रपति के बारे में आप जानते हैं कि हमारे द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि हैं वो भाग लेते हैं, हम लोग नहीं लेते हैं, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। लेकिन ऐसी राज्य व्यवस्था किसी राजतंत्र में संभव नहीं है, बल्कि प्रजातंत्र में ही संभव है। यानी कि देखिए राजनीतिक न्याय बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कहाँ पे, तो जहाँ पे राजतंत्र ना होकर लोकतंत्र हो, जो कि अभी हम बताए थे। इसमें देखिए हम लोग क्या होता है कि हम लोग वोट करते हैं, वोट के माध्यम से लोगों को चुनते हैं और वही जाके क्या करते हैं, सरकार बनाते हैं और वो हमारे ऊपर जो है नियम कानून बनाकर हमारे देश को चलाने का काम करते हैं, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं राजनीतिक न्याय। और हम लोग को ये अधिकार है कि हम लोग वोट करने के साथ साथ वोट लड़, मतलब हम लोग मतदान करें उसके अलावा अगर हमारी योग्यता है तो हम लोग वोटिंग में पार्टिसिपेट करने के साथ साथ चुनाव लड़ भी सकते हैं, ठीक है। तो इसमें यही चीजें लिखे हुए हैं, इसको देख लीजिएगा, इसमें बहुत ज्यादा चीजें हैं नहीं, लिखा हुआ जितना चीज है वही चीज हम बोल चुके हैं आपको, ठीक है। अब देखिए अगला टॉपिक को देखते हैं। अब देखिए एक है भाईचारा। तो भाईचारा क्या होता है, ferternity क्या होता है? किसी भी राष्ट्र की एकता और अखंडता बनाए रखने के लिए यह आवश्यक होता है ना कि वहां भाईचारा, वहां के नागरिकों में भाईचारा का संबंध हो। अभी ही आप देखिए हमारे भारत में क्या है, हम लोग भले ही आपस में कितना भी लड़ लें, आपका जमीनी विवाद होगा तो आपका पड़ोसी आपसे लड़ लेगा, लेकिन यही बात जब आती है भारत को लेकर कि भारत पर कोई अटैक करने वाला है या भारत कहीं अटैक करने वाला है, इसमें बोलेगा किसको, तो ऐसी स्थिति जब भी बनेगी तो पूरे देश का लोग देखिएगा एक साथ खड़ा हो जाता है और वो भारत की हिफाजत करने का काम करता है। ठीक वैसे ही स्थिति में आप सोचिए, आपका पड़ोसी कितना भी दुश्मन आपका हो, लेकिन आपके घर पर कोई तरह की विपत्ति आएगी तो सबसे पहले आपका पड़ोसी ही आपके साथ खड़ा होता है। इसी को बोलते हैं भाईचारा, ठीक है। तो डॉक्टर अंबेडकर साहब ने भी बोला है, भाईचारा के बिना समानता और स्वतंत्रता की कल्पना नहीं की जा सकती। यानी कि वो बोलते हैं कि भाईचारा एक ऐसा चीज है या एक ऐसी व्यवस्था है जिसके बिना समानता और स्वतंत्रता की जो कल्पना हमारे संविधान में की गई है उसको पूरा नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो इस बात को हम समझ गए कि भाईचारा होता क्या है, कंसेप्ट आपको समझा दिए। उसके बाद देखिए भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन का ए जो है ना, आप जानते हैं इक्यावन का ए, उसमें क्या बोला गया, सद्भाव और भाईचारे की भावना को बढ़ावा देने देना सभी नागरिकों का कर्तव्य बताया गया है, ठीक है। यानी कि देखिए आर्टिकल 51 का ए जो है वो मौलिक कर्तव्य से संबंधित है। उसी में आप देखिएगा बोला गया है कि सद्भाव और भाईचारा बढ़ाइए, जो कि हम सबका ये कर्तव्य है कि ऐसा नहीं है कि सामने वाला सद्भाव और भाईचारा को बढ़ाना चाहता है और हम नहीं बढ़ाएं तो ये गलत बात है, हम सबको मिलजुल कर बढ़ाना चाहिए। यही बातें की गई है हमारे संविधान के आर्टिकल 51 का ए में। तो भाईचारा का कंसेप्ट आपको समझा दिए, ये आपको समझना भी था, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, ठीक है। अब चलिए कुछ ऑब्जेक्टिव कर लीजिए, चूंकि आप भी बोर हो, हो गए होंगे तो कुछ ऑब्जेक्टिव को देख लीजिए। अब ये क्वेश्चन आप देखिए, 11 नंबर क्वेश्चन आपके लिए छोड़ भी रहे हैं, इसका सही उत्तर आप बताइएगा। इसको अभी तुरंत बताए भी थे, आप बताइएगा कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में एकता और अखंडता शब्द को कब जोड़ा गया। ऑप्शन आपके सामने है उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ पंचानवे में। इसमें सही उत्तर आप बताइएगा, option A B C D कुछ भी होगा तो आप लिख दीजिएगा, ठीक है। जो आपको लगे उसको आप लिख सकते हैं। ये आपके लिए छोड़े, चूंकि इसलिए भी छोड़े हमको भी ये पता हो कि आप कितना ईमानदारी से क्वेश्चन या फिर आप एक तरह से हमारे वीडियो को देखते हैं, ठीक है। इस बात को भी हम देखना चाह रहे थे। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए। सर्वधर्म समभाव जो होता है ना, सर्वधर्म समभाव आपको पढ़ना है, धर्मनिरपेक्षता और सर्वधर्म समभाव। तो सर्वधर्म समभाव का मतलब क्या होता है, तो वही चीज आपको बताते हैं। देखिए सर्वधर्म समभाव का अर्थ होता है ना किसी भी धर्म को पालन करने की स्वतंत्रता। यानी कि देखिए हमारे भारत के संविधान में ये बात चर्चित है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को अपना सकता है, इसी को बोलते हैं सर्वधर्म समभाव। आपसे क्वेश्चन बोलेगा सर्वधर्म समभाव का अर्थ होता है, या आपसे बोलेगा सर्वधर्म समभाव किसे कहते हैं, तो इन चीजों को आप जरूर बताइएगा कि देखिए किसी भी धर्म को मानना ही सर्वधर्म समभाव कहता है। ऑब्जेक्टिव में ये पूछ सकता है और पूछा है, कहाँ पे जानते हैं, पाटलिपुत्रा में पीपीयू में ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसीलिए हम करा दिया आपको, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, भारत किस प्रकार के राष्ट्र का उदाहरण है? तो ये देखिए धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का उदाहरण है, यानी कि भारत में धर्मनिरपेक्षता को बल दिया गया है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि भारत में किसी एक धर्म को बल नहीं दिया गया है, बल्कि यहाँ पे ये कहा गया है कि भारत में सभी धर्म को मानने वाले लोग रह सकते हैं और उसका प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं, ठीक है। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो 25 भाग हैं, ठीक है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। भारतीय संविधान में समानता के अधिकार की चर्चा किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 14 में किया गया है, 14 से 18 में, माफ कीजिएगा, अनुच्छेद 14 से 18 में समानता के अधिकार की चर्चा है। उसके बाद देखिए भारतीय संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता की चर्चा कहाँ पे है? तो ये अनुच्छेद 25 से 28 में धार्मिक स्वतंत्रता की बात की गई है, ठीक है। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता के अधिकार की चर्चा कहाँ पे है? तो अनुच्छेद 19 से 22 में स्वतंत्रता के अधिकार की चर्चा है। देखिए अभी तुरंत इसको पढ़िएगा भी, इसलिए आप थोड़ा इसको ध्यान में रखिएगा। विधि के समक्ष सम-, समानता की बात किस अनुच्छेद में की गई है? यानी कि विधि के समक्ष सभी व्यक्ति समान है, ये अनुच्छेद उन आपको याद करना होगा 14 में। 14 में बोला गया कि विधि के समक्ष समानता, यानी कानून के समक्ष सभी लोग समान है, ये आर्टिकल 14 में कहा गया, ठीक है। लोक नियोजन में अवसर की समता की बात कहाँ पे की गई है? तो ये अनुच्छेद 16 में किया गया है कि लोक नियोजन में अवसर की समानता की बात अनुच्छेद 16 में है, ठीक है। एक क्वेश्चन और देखिए 20 नंबर क्वेश्चन कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को किस समिति के परामर्श पर जोड़ा गया था? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति के परामर्श पर मौलिक कर्तव्य यानी Fundamental Duties को जोड़ा गया था भारतीय संविधान में। कौन भाग? तो भाग 4 का क और आर्टिकल 51 का क में, ठीक है। तो इतना आप देख लिए 20 ऑब्जेक्टिव, आगे की ऑब्जेक्टिव भी अभी तुरंत करेंगे, लेकिन थोड़ा आप देख लेते हैं हम लोग क्या थ्योरी को, क्योंकि थ्योरी भी करना जरूरी है, साथ साथ होता जाएगा तब मजा भी आएगा, ठीक है। अब देखिए समानता क्या होता है, अब देखिए समानता को समझिए। समानता का मतलब आप जानते हैं equality. equality का मतलब होता है ना कोई भी व्यक्ति, चाहे वो गरीब हो अमीर हो, उसके बीच कोई भी तरह का भेदभाव ना होना समानता कहलाता है, ठीक है। तो देखिए समानता का मतलब आप समझिए, मनुष्य जन्म से ही समान होते हैं, इसलिए प्रत्येक मानव को एक समान अधिकार प्राप्त होना चाहिए। हमारा संविधान भी भारत के सभी नागरिकों को एक समान अधिकार प्रदान करता है। इसके बावजूद भारत में हर जगह और समानता भी देखने को मिलती है। जैसे देखिए समानता का मतलब ये हुआ कि भारतीय संविधान में भी बोला गया है कि सभी लोग विधि के समक्ष समान हैं, उनके साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा। लेकिन कुछ जगह पे आपको असमानता भी देखने को मिलता है। तो ये भी अब देखिएगा धीरे धीरे आपको समझ में रियलाइज हो जाएगा जब चीजों को पढ़िएगा, जब आप सोचिएगा तब, ठीक है। अब देखिए भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों में समानता के अधिकार की चर्चा है। यानी कि देखिए भारतीय संविधान के जो आप पढ़ेंगे उसमें मौलिक अधिकार की चर्चा है, कहाँ से कहाँ तक बताइएगा आप, तो आर्टिकल 12 से कहाँ तक बताइए, आर्टिकल 35 तक, ठीक है। तो मौलिक अधिकार की चर्चा आर्टिकल 12 टू 35 तक, ठीक। तो उसी में समानता की बातें की गई है और समानता जो है वो कहाँ पे की गई है, तो आर्टिकल 14 टू 18 यानी आर्टिकल 14 से 18 में समानता के बारे में कही गई है। तो समानता से संबंधित जो आर्टिकल है, प्रोविजन है, उसको देखिए अब, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्टिव बनेगा इसीलिए ये पूरा का पूरा प्रोविजंस याद रखिएगा, चार ही बात तो है, इसको रट लीजिएगा, ठीक है। आर्टिकल 14 में कहा गया है विधि के समक्ष समानता, यानी कि विधि के समक्ष यानी कानून के समक्ष सभी व्यक्ति समान है। आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट लोग जाते हैं, क्यों जाते हैं? ताकि उनको ये पता है ना कि अगर हम गरीब भी है ना और हमारे साथ कुछ गलत हुआ है तो हम वहीं पे जाके अपना न्याय का गुहार लगा सकते हैं, बाकी कोई जगह नहीं है जहाँ पे हमको ये जरूरी नहीं है कि हमको वो अधिकार मिल जाए जो हमारा अधिकार है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जाएँगे तो वहां पे हमारे अधिकार के संरक्षण किया जाएगा और वहां पे हमारे अधिकार की जो है ना वो वापस दिया जाएगा, यानी कि हमको जो न्याय मिलना चाहिए वो मिल जाएगा, ठीक है। इसीलिए लोग जाते हैं। तो इसका मतलब होता है विधि के समक्ष समानता। अगला है अनुच्छेद 15, जिसमें बोला गया है किसी भी व्यक्ति से उसकी धर्म, जाति, मूल वंश या जन्म स्थान के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। मान लीजिए आप हिंदू धर्म के हो और हम मुस्लिम धर्म के हो, तो हम लोग दोनों एक साथ रहेंगे तो क्या हम लोग के बीच भेदभाव हो सकता है? नहीं करना चाहिए। ये आर्टिकल 15 कहता है, बोलता है कि कोई भी धर्म का व्यक्ति आपके साथ हो तो उसके साथ कोई भेदभाव नहीं कीजिए, कोई भी जाति का हो उससे आप भेदभाव नहीं कर सकते। ये तमाम चीजें इसमें बोली गई है, ठीक है। अब देखिए आर्टिकल 16 क्या है, तो इसमें बोला गया लोक नियोजन में अवसर की समानता की बात की गई है, यानी कि जो नौकरी वगैरह है ना उसमें अवसर की समता की बातें या समानता की बातें की गई है। अवसर की समानता का मतलब होता है ना कि लोक नियोजन में सबको समान अधिकार है कि वो भाग ले सकते हैं, लेकिन उनकी लिए ये मतलब एक तरह से आप कहिए तो ये शर्त होता है ना कि आप उसके लिए एबल हो तब। जैसे मान लीजिए कोई मैट्रिक पास है और वो बोले कि हमको आईएएस का परीक्षा देना, तो वो दे सकता है? बिल्कुल नहीं दे सकता, क्योंकि वो ग्रेजुएट होगा तब तो वो आईएएस का परीक्षा में बैठेगा, यूपीएससी में बैठेगा। तो ये जरूरत है कि आप उसके एबल हो तब आप मतलब परीक्षा दीजिए और उस तरह की नौकरी को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। आपसे कोई भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन उसकी ये योग्यता रखी गई है उसको आपको पूरा करना होगा, ठीक। उसके बाद देखिए आर्टिकल 17 कहता है अस्पृश्यता का अंत की बातें की गई है, और आर्टिकल 18 यानी कि 18 में बोला गया उपाधियों के अंत की बातें की गई। अस्पृश्यता का मतलब क्या समझते हैं आप? अस्पृश्यता का मतलब होता है ना कि कोई भी जो पहले हमारे समाज में चलता था कि ऊंच नीच की भावनाएं, जैसे कि अपर कास्ट के लोग जो लोअर कास्ट के लोग थे उससे थोड़ी दूरी बनाकर रखते थे या उनसे छुआछूत वाली भावना रखते थे, उसको खत्म करने की बात आर्टिकल 17 में बोली गई है, ठीक है। तो ये समानता को लेकर बातें की गई है हमारे संविधान में, उसको हमने करा दिया, ठीक।
अब देखिए स्वतंत्रता को लेकर देख लीजिए, Liberty जिसको बोलते हैं, तो आखिर इसका मतलब क्या होता है और क्या-क्या हमारे संविधान में इसके प्रोविजन, प्रोविजंस हैं, यानी कि कौन-कौन सी व्यवस्थाएं की गई है उसको भी देखेंगे, ठीक है। तो Liberty, स्वतंत्रता शब्द का अर्थ होता है सभी प्रकार से स्वतंत्र होना, लेकिन इसका कभी मतलब यह नहीं होता है कि अन्य व्यक्ति की या प्राणी की स्वतंत्रता का हनन करना। यानी देखिए स्वतंत्रता का मतलब सब स्वतंत्र है अपने जीवन में, सांस ले सकता है, सांस छोड़ सकता है, खाना खा सकता है, घूम सकता है, रह सकता है, सो सकता है, बैठ सकता है, सब तरह से स्वतंत्र है। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि दूसरे व्यक्ति को कोई मार दे। स्वतंत्रता का मतलब ये कभी नहीं होता है, ठीक है। स्वतंत्रता का मतलब होता है आप स्वतंत्र हैं लेकिन आप किसी और की स्वतंत्रता का हनन नहीं करें, ठीक है। उनको भी उतना ही स्वतंत्रता है ना, जितना आपको है उतना ही दूसरे को भी है, तो आप किसी और के साथ गलत कार्य ना करें, इसका मतलब यह भी होता है, ठीक है। सीले के अनुसार स्वतंत्रता अति शासन का विरोधी है, यानी कि स्वतंत्रता ही है जो कि अति शासन यानी कि जो निरंकुश शासन तंत्र है उसका विरोध करता है, ठीक है। मैकेंजी के अनुसार स्वतंत्रता सभी प्रकार के प्रतिबंधों का अभाव नहीं अपितु अनुचित प्रतिबंधों के स्थान पर उचित प्रतिबंधों की व्यवस्था है, ठीक है। तो ये किसका है, मैकेंजी का कहना था, ठीक है। तो दोनों ही डिफिनेशन याद रखिएगा। अब आ जाइए अगले टॉपिक को समझते हुए चलेंगे आप, स्वतंत्रता से संबंधित क्या है इसमें। तो विश्व मानवाधिकार आयोग के द्वारा मानव के लिए, मानव के कुछ अधिकारों की चर्चा की गई है जो विश्व के सभी व्यक्तियों को मानना जरूरी है। भारत के संविधान में भी कुछ उसकी जो प्रस्तावना है उसमें लगभग पांच तरह की स्वतंत्रता की बातें की गई है। यानी भारतीय संविधान की प्रस्तावना में क्या तरह की स्वतंत्रता की बात की गई है, पांच तरह की। कौन कौन? विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति यानी कि आप कहीं पे अपनी बातों को रख सकते हैं, इसकी स्वतंत्रता। विचार का मतलब होता है कि आप कुछ भी सोच सकते हैं, ये आपको स्वतंत्रता है। आप खुद ही सोचिए ना, आप अच्छा खराब कुछ सोचते हैं तो आपको कोई रोकने आया है? नहीं आया है, चूंकि किसी को पता है कि आप क्या सोचे तो कोई नहीं रोक पाता है, ठीक है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का मतलब आप कुछ भी अपने आप को अभिव्यक्त कर सकते हैं, अपनी बातों को रख सकते हैं। उसके बाद देखिए विश्वास की स्वतंत्रता, यानी कि किसी भी धर्म में आप विश्वास कर सकते हैं, इसकी भी स्वतंत्रता है। धर्म की स्वतंत्रता है, यानी कि आप कोई भी धर्म को अपनाएं, किसी भी धर्म का विश्वास करें, मतलब उस पर विश्वास रखें, उसका प्रचार प्रसार करें, ये धर्म की स्वतंत्रता। और विश्वास का मतलब कोई भी चीज पर आप विश्वास करें, ये आपकी स्वतंत्रता है। यानी मान लीजिए आपको लगे कि दिन अभी है तो इस पे विश्वास कीजिए, अगर रात होगा तो रात, अब समझिए उसको, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद देखिए उपासना की स्वतंत्रता, उपासना का मतलब था ना किसी भी धर्म को अपनाए तो उसकी पूजा पाठ करने की स्वतंत्रता आपको है। तो स्वतंत्रता के पांच प्रकार की चर्चा कहाँ पे की गई है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब अगले टॉपिक को समझते हुए चलेंगे आप। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 19 से 22 तक स्वतंत्रता के अधिकार की चर्चा है। तो अब एक एक करके आपको आर्टिकल भी देखना होगा, चूंकि आर्टिकल नहीं देखिएगा ऑब्जेक्टिव बनेगा तो आप गलती करके आइएगा, और आर्टिकल देखे रहिएगा तो इससे सब्जेक्टिव भी अच्छा बना पाइएगा और ऑब्जेक्टिव भी, ठीक है। तो इसीलिए चलिए थोड़ा अब इसको ट्विस्ट देते हुए थोड़ा आर्टिकल को भी याद करते हुए चलते हैं हम लोग।
तो देखिए अनुच्छेद 19 जो है उसमें छह प्रकार की स्वतंत्रता की चर्चा है। कौन कौन? वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी कि आप बोल सकते हैं, अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं, इसकी स्वतंत्रता है। यानी बोलने की स्वतंत्रता कहाँ पे आपसे पूछेगा तब, तो आप बोलिएगा आर्टिकल 19 में, ठीक है। उसके बाद देखिए शांतिपूर्ण एवं निरायुद्ध सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, यानी कि निरायुद्ध और शांतिपूर्ण का मतलब होता है ना कि शांति से और कोई बिना युद्ध किए आप कहीं भी बैठ के सम्मेलन कर सकते हैं, इसकी भी स्वतंत्रता है। उसके बाद देखिए संगठन या संघ बनाने की स्वतंत्रता भी है। जैसे आप बचपन में अपने दोस्त के साथ मिलकर एगो एक तरह से टोली बना लेते होंगे या संगठन बना लेते होंगे, ग्रुप बना लेते थे, तो ये स्वतंत्रता कहाँ है? 19 में है, ठीक है, आर्टिकल 19 में, ठीक। भारत के राज्य क्षेत्रों में निर्बाध संचरण करने की स्वतंत्रता, यानी कि भारत के किसी भी राज्य में, आप बिहार के हैं तो आप यूपी, झारखंड, उड़ीसा कहीं भी जा सकते हैं, आपको कोई रोक छेक नहीं कर सकता, ठीक है। भारत में कहीं भी रहने और बसने की स्वतंत्रता है, यानी भारत में कहीं भी आप जाकर रह सकते हैं, बस सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, घर बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी वृत्ति या आजीविका चुनने की स्वतंत्रता है, यानी कि आप किसी भी तरह की आजीविका अपना सकते हैं। अगर आपको ठेला चलाना अच्छा लगता है तो ठेला चलाइए, आपको पढ़ाना अच्छा लगता है तो आप पढ़ाइए, अगर आपको कोई और कार्य करना अच्छा लगता है तो आप कीजिए, अगर आपको यूट्यूब पर खाली रील्स देखना, देखने का मन है तो वह भी कीजिए। ऐसे ये वृत्ति नहीं है, ये आपको ऐसे ही डाल दिए बीच में, लेकिन ये वृत्ति नहीं है, ये आपके मनोरंजन का चीज है, ठीक है, ये आपकी रुचि पर आधारित है। तो इतनी चीजें आपको ध्यान में रखनी है आर्टिकल 19 को लेकर। अब आज ये आर्टिकल 20 में क्या कहा गया है उसको भी देख लीजिए। तो देखिए आर्टिकल 20 कहता है दोष सिद्धि के संबंध में अधिकार की चर्चा करता है, यानी कि ये बोलता है कि दोष सिद्ध जब तक ना हो जाए तो किसी भी लोग को या किसी भी व्यक्ति को उसके मतलब उसके जो अधिकार है उसका हनन नहीं करना चाहिए, ठीक है। आर्टिकल 21 कहता है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की बात करता है, यानी कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की चर्चा कहीं पे की गई है तो आर्टिकल 21 में, ठीक है। उसके बाद देखिए अनुच्छेद 22 में कहा गया गिरफ्तारी और नजरबंदी के संबंध में अधिकार की चर्चा इसमें की गई है, यानी गिरफ्तारी और नजरबंदी से संबंधित कोई अधिकार है तो उसकी चर्चा कहाँ पे है, अनुच्छेद 22 में, ठीक है, इतना ध्यान में रखिएगा। हमारे संविधान में अनुच्छेद 25 से 28 में धार्मिक स्वतंत्रता की चर्चा की गई है, यानी धार्मिक स्वतंत्रता में कहा गया कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को अपना सकता है, उसका प्रचार प्रसार कर सकता है। उसके बाद उस धर्म का प्रचार प्रसार करने के साथ साथ उसमें मान लीजिए कि उसको कुछ खर्च करने हैं, पैसा उसा देना है तो वो अभी दे सकता है, ठीक है। तो ये चीजें कहाँ पे की गई है, हमारे संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 तक में इन्हीं बातों की चर्चाएँ की गई है, ठीक है। तो इतना चीज आपको आप देखना था जो कि आपको हमने बता दिया। अब आ जाइए ऑब्जेक्टिव कुछ रह गया है उसको देख लीजिए जो कि मेन मेन ऑब्जेक्टिव है। तो आइए अब क्वेश्चन नंबर 21 है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को कब जोड़ा गया? तो 1976 में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया, जो कि आप जानते हैं, जिसको बोलते हैं क्या, Fundamental Duties, ठीक है। इसको कब जोड़ा गया? 1976 में जोड़ा गया, बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। तो वही चीज अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को किस संविधान के संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 में उसके तहत हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो 11 हैं वर्तमान में, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखना। उसके बाद के भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य या मौलिक कर्तव्य को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो रूस के संविधान से इसको जोड़ा गया है, यानी रूस के संविधान से हमारे देश के संविधान में मौलिक कर्तव्य की अवधारणा को लिया गया है, ठीक है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस भाग में निहित है? तो भाग चार का क और अनुच्छेद इक्यावन का क, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। यहाँ पे गलती आप करके आइएगा कि भाग चार लगा दीजिएगा और अनुच्छेद इक्यावन का क मार के आइएगा। इक्यावन का ए तो आपको याद है कि आर्टिकल 51 का ए में मौलिक कर्तव्य की चर्चा है, लेकिन आपको भाग जो है वो याद नहीं रहता है, आप फोर लगा के आ जाते हैं, क्योंकि कुछ बच्चे गलती भी किए हैं पाटलिपुत्रा में, इसीलिए आपको बोलते हैं थोड़ा आप सचेत होकर ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऐसी गलतियां आपको बार-बार नहीं करनी है, ठीक है। तो इसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। उसके बाद आ जाइए अगला जो क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में वर्णित समानता की अवधारणा किस बात पर निहित करती है, यानी कि इसके लिए कौन सा सही है। समानता की अवधारणा को लेकर जो कहा गया हमारे संविधान में, उसमें से कौन बातें सही है। समानता का अधिकार सभी भारतीय नागरिकों के लिए है, समानता का अधिकार विशेष स्थिति, स्थान, पद के नागरिकों के लिए है, समानता का अधिकार विदेशी नागरिकों के लिए है, या समानता का अधिकार नागरिकों और विदेशियों के लिए। तो देखिए समानता का अधिकार जो हमारे संविधान में कहा गया है वो केवल और केवल, केवल और केवल भारतीय लोगों के लिए है, बाकी किसी के लिए नहीं है। ऑप्शन ए इसका सही होगा। और इसके लिए कहा गया है कि समानता का जो अवसर आपको दिया जाएगा ना, ऐसा नहीं है कि विदेशी लोग आए और कह दे कि हमको भी समानता का अवसर दो, हम आए हैं विदेश से, तो नहीं। हमारे लिए जरूरी है कि हमारे देश में जो रह रहे हैं उनको समानता स्वतंत्रता का अवसर दिया जाएगा। बाकी लोगों के लिए कुछ कंडीशन है जिनका उनको पालन करना होगा। और भारत में रहने वाले लोगों को ही ये कंडीशन दिया गया कि वो मौलिक कर्तव्य का पालन करे। कोई विदेशी के लिए ये नहीं है कि वो मौलिक कर्तव्य का पालन करे, लेकिन वो अगर भारत आता है तो उसको भी मौलिक कर्तव्य की कुछ कुछ बातों को मानना होगा, क्योंकि वह भी अगर मान लीजिए भारत आके वो झंडा को फाड़ दे तो ये अच्छी बात तो है नहीं, तो ऐसा नहीं कर सकता है वो, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि क्वेश्चन कैसे भी पूछे, आपको कंसेप्ट आपका टू द पॉइंट क्लियर होना चाहिए और वहां से जो भी सवाल बने तो उसका सही उत्तर आप लिख के आए, ठीक है। तो आज के वीडियो के माध्यम से हमने कोशिश किया था कि चीजों को एकदम एनालिटिकली आपके सामने रख दे और सामान्य तरीके से, जो कि हमने कोशिश भी किया है। बाकी कितना हम कर पाए ये तो आप बताइएगा कमेंट के माध्यम से। बाकी आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्त यार में शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया दे दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तो तक के लिए धन्यवाद।